नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे todti patthar का अभ्यास कार्य। इसके साथ ही आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। लास्ट में कमेंट ज़रूर लिखें कि आप कौन से प्लेस से बिलोंग करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
नारी कहाँ पत्थर तोड़ती थी? नारी इलाहाबाद के पथ पर पत्थर तोड़ती थी। अगला प्रश्न, पत्थर तोड़ती नारी के तन का रंग कैसा था? पत्थर तोड़ती नारी के तन का रंग सांवला था। अगला प्रश्न है, नारी बार बार क्या करती है? नारी बार बार हाथ में बड़ा हथौड़ा लेकर प्रहार करती थी। अगला प्रश्न है, नारी के माथे से क्या टपक रहा था? उत्तर है, नारी के माथे से पसीना टपक रहा था। अगला प्रश्न है, todti patthar kavita के कवि कौन हैं? उत्तर, todti patthar kavita के कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं।
अगला प्रश्न है, इलाहाबाद के पथ पर पत्थर तोड़ने वाली स्त्री का चित्रण कीजिए। उत्तर है, इलाहाबाद के पथ पर वह महिला पत्थर तोड़ती है जहाँ कोई छायादार पेड़ नहीं था, यहाँ वह बैठी बैठ सके। उसका तन सांवला था पर वह भरे यौवन में थी। आंखें नीचे किए और काम में तत्पर थी। बड़ा हथौड़ा हाथ में लिए प्रहार करते हुए पत्थर तोड़ रही थी। अगला प्रश्न है, किन परिस्थितियों में नारी पत्थर तोड़ रही थी? उत्तर है, एक साधनहीन और असहाय नारी इलाहाबाद के पथ पर बैठकर पत्थर तोड़ रही थी। आसपास कोई छायादार पेड़ नहीं था। धूप पड़ रही थी, गर्मी के दिन थे, शरीर को झुलसा देने वाली धूप थी, गर्म हवा और धूल उड़ रही थी। दोपहर का समय था। इसी परिस्थितियों में वह महिला पत्थर तोड़ रही थी। अगला प्रश्न है, todti patthar kavita का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर, todti patthar kavita में निराला जी ने इलाहाबाद की एक सड़क के किनारे पत्थर तोड़ती मजदूर महिला का चित्रण किया है। साथ ही एक मजदूरन जिन परिस्थितियों में काम कर रही थी उसका यथार्थ और मार्मिक चित्रण प्रस्तुत किया है। स्त्री रुई की तरह तपती धरती और बरसाती लू की दोपहरी में पत्थर तोड़ रही है। आसपास कोई छायादार पेड़ नहीं है, गर्म हवा और धूल उड़ रही है। यहाँ कवि ने उस सांवली सलोनी निर्धन मजदूरन के कठिन परिश्रम का महत्व प्रकट किया है। अगला प्रश्न है, संदर्भ व्याख्या करनी है। गुरु हाथ हथौड़ा करती बार बार प्रहार, सामने तरु मालिका अट्टालिका प्रकार। उत्तर है, प्रसंग। यह पद हमारी पाठ्य पुस्तक sahitya vaibhav की todti patthar नामक कविता से लिया गया है, जिसके रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। संदर्भ, निराला जी इलाहाबाद के पथ पर पत्थर तोड़ती महिला की स्थिति का वर्णन कर रहे हैं। स्पष्टीकरण, गर्मियों में तपती दोपहरी में निराला जी ने एक स्त्री को पत्थर तोड़ते हुए देखा था।
उसके हाथ में भारी हथौड़ा था और वह उससे पत्थर पर बार बार चोट कर रही थी। वह पत्थर तोड़ रही थी। जहाँ पर वह बैठी थी वहाँ कोई छायादार पेड़ भी नहीं था, लेकिन उसके सामने एक विशाल भवन था जिसकी पंक्तियों में पेड़ लगे थे। निराला जी कहना चाहते हैं कि गरीबों को सुख नसीब नहीं होता, सुख धनी लोगों के पास है जो साधन संपन्न है। समाज में विषमता व्याप्त है। विशेष छायावादी प्रगतिशील कविता अर्थ वैषम्य पर प्रकाश डालती है। अगला प्रश्न है, चढ़ रही थी धूप गर्मियों के दिन, दीवा का तमतमाया रूप, उठी झुलसाती हुई लू। उत्तर प्रसंग प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य वैभव में todti patthar नामक कविता से लिया गया है। इसके रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। संदर्भ, इलाहाबाद के पथ पर तमतमाती धूप में पत्थर तोड़ने वाली नारी के परिश्रम के बारे में कवि स्पष्ट कह, कवि कहना कहता है। स्पष्टीकरण, पत्थर तोड़ने वाली नारी झुलसती धूप में पसीना टपकाती अपने कार्य में मग्न है। उसकी विवशता पर कवि का मन दुखी होता है, किंतु उस नारी के धैर्य और कार्य में लगन देखकर उसके प्रति सम्मान बढ़ जाता है। विपरीत परिस्थितियों में भी वह अपना कार्य करने में लग्न रहती है। अगला प्रश्न है, देखते देखा मुझे तो एक बार उस भवन की ओर देखा छिन्न तार, देखकर कोई नहीं देखा मुझे उस दृष्टि से जो मार खा रोई नहीं। उत्तर है इसका प्रसंग प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य वैभव के todti patthar नामक कविता से लिया गया है। इसके रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। संदर्भ, एक गरीब मजदूरन की असहाय हालत का वर्णन कवि ने सरल परंतु मार्मिक ढंग से प्रस्तुत किया है, जो पाठकों के मन को द्रवित कर देता है। स्पष्टीकरण, कवि मजदूरिन की दया दयनीय दशा को देख रहा था, तभी मजदूरिन ने कवि की ओर देखते हुए देख लिया। उसने दृष्टि उठाकर छन्न छिन्न भाव से उस वैभवशाली विशाल भवन की ओर देखा। जब उसे वहाँ कोई दिखाई नहीं दिया तो उसने विवशता से कवि की तरफ देखा। उसकी दृष्टि वैसी थी जैसे कोई व्यक्ति लगातार शोषण से भयभीत होकर रोता नहीं है। शोषण ने उसकी आंखों के आंसू को सुखा दिया था। इसके साथ ही ये अभ्यास कार्य समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। लास्ट में एक कमेंट लिखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।